Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लिख रहा हूँ क्लास ट्वेल्थ की FLAMINGO बुक से चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है LOST SPRING STORIES OF STOLEN CHILDHOOD। और इस चैप्टर की EXPLANATION मैं आपको देने वाला हूँ, लेकिन ये भी कहूँगा कि अभी तक आपने इस चैप्टर से पहले वाले चैप्टर की EXPLANATION नहीं देखी तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो सबसे पहले देखते हैं अनीस जंग के बारे में क्या बताया गया है कि वो राउरकेला में बॉर्न हुई थी और उनका बचपन और एडोलसेंस दोनों जो टाइम पीरियड है हैदराबाद में स्पेंड हुए थे। उन्होंने अपनी एजुकेशन हैदराबाद में ली और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी उन, उनके जो पेरेंट्स थे दोनों ही राइटर्स थे। और अनीस जंग ने अपना करियर स्टार्ट किया था as a writer in India. और ये भी कह सकते हैं उनके बारे में जो कि वो एक एडिटर भी रही हैं, कॉलमनिस्ट भी रही हैं मेजर न्यूज़पेपर की इंडिया के अंदर और अब्रॉड में भी। और साथ में उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी हैं और जो फॉलोइंग एक्सर्प्ट वो लिया गया है उनकी जो बुक है जिसका नाम है LOST SPRING STORIES OF STOLEN CHILDHOOD में से। और यहाँ वो एनालाइज करेंगी the grinding poverty in traditions which condemn these children to a life of exploitation, कि कैसे ऐसे बच्चे जो हैं एक एक्सप्लॉयटेशन वाली लाइफ को जीते हैं। तो इस कहानी में हम यही पढ़ने वाले हैं। और ये भी कहूँगा कि इस कहानी के टू पार्ट्स हैं। जो फर्स्ट स्टोरी है वो एक बच्चे की है जो कि एक रैग पिकर है। रैग पिकर का मतलब क्या होता है? जो कूड़ा कचरा उठाने वाले बच्चे होते हैं। और सेकंड पार्ट जो है वो डिफरेंट है, वो एक बैंगल सेलर यानी एक ऐसा बच्चा है जो बैंगल सेलर या बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो फर्स्ट टाइटल है उसमें हेडिंग गिवन है sometimes I find a rupee in the garbage. Garbage क्या होता है? कूड़ा कचरा। कई बार मुझे जो है रुपी मिल जाता है गार्बेज में से। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट किसने बोली है? तो ये स्टेटमेंट कही है साहिब ने, जो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। और उससे जब नैरेटर की मुलाकात होती है तो उसी की शुरुआत यहाँ पर की गई है। मीन्स नैरेटर ने जब उससे पहली बार पूछा कि why do you do this, I ask Sahib whom I encounter. Encounter करना क्या होता है? कम अक्रॉस, मिलना। जैसे वो नैरेटर से रोज मिलता है सुबह मॉर्निंग में, कहाँ पर? Scrounging for gold in the garbage dumps of my neighbourhood, कि मेरे नेबरहुड के जो कूड़े के ढेर पे जो है अक्सर वो घूमते हुए मुझे मिल जाता था। तो मैंने उससे पूछ लिया कि तुम ये क्यों करते हो? तो Sahib left his home long ago. Sahib ने अपना घर काफ़ी टाइम पहले छोड़ दिया था। और हैरान करने वाली बात है कि उसका जो घर है वो कहाँ पर सेट था? अमिड्स, अमिड्स होता है in the middle of the green fields of Dhaka. Dhaka यहाँ पर कौन सी जगह है? बांग्लादेश की कैपिटल है। बांग्लादेश से ये लोग आए थे, इसका मतलब है। And his home is not even a distant memory. अभी वो अपने घर को भूला नहीं है। There were many storms that swept away their fields and homes, his mother tells him. उसकी मदर उसको बताती है कि बहुत सारे तूफान आ जाते थे और वो तूफ़ान जिसकी वजह से उनके घर क्या, उनके खेत क्या, सब कुछ ख़त्म हो जाता था, क्योंकि तूफ़ान जब भी आते थे तो फसलें ख़राब हो जाती थी और घर उनके पक्के नहीं होते थे तो वो भी हवा में उड़ जाते थे। तो दैट्स वाई दे लेफ्ट, इसलिए वो लोग यहाँ वहाँ छोड़कर यहाँ पर आ गए। Looking for gold in the big city where he now lives. और वो सोना जो है, कहते हैं ना कि लुकिंग फॉर गोल्ड मतलब सोना ढूंढ रहे हैं। सोने का मतलब यहाँ पे एक्चुअल सोना नहीं है, बट एक्चुअल में जीने का सहारा ढूंढ रहे हैं कि जो बिग सिटी है, बिग सिटी कौन सी यहाँ पर दिल्ली है जहाँ पर वो रहता है। So I have nothing else to do, he mutters. Mutters क्या होता है? When you speak something inaudible voice में जब आप कुछ बोलते हैं, वो कहते हैं देखो मैं क्या करूं, लुकिंग अवे, दूर डायरेक्शन में देखते हुए। तो नैरेटर ने उससे बोल दिया, ग्लिबली क्या होता है, थोड़ा कैजुअल वे से बोल देना। कहते गो टू स्कूल, स्कूल जाओ तुम। रियलाइजिंग इमीडिएटली, और फिर नैरेटर को बाद में रियलाइज हुआ, how hollow the advice must sound, कि कहता है वो नैरेटर को लगा कि मेरी एडवाइस जो है वो कितनी यू-, यूजलेस सी मुझे लग रही है कि मैंने इसको क्या कह दिया, स्कूल जाओ। स्कूल जाने के लिए भी तो बहुत सारी चीज़ें चाहिए, कहाँ से अरेंज करेगा वो बच्चा जो कूड़े के ढेर पे घूमता है, उसके पास कहाँ से सब कुछ मैनेज हो पाएगा। बट साहिब ने क्या जवाब दिया, there is no school in my neighbourhood, when they build one I will go. वो कहते हैं वैसे मेरे नेबरहुड में कोई स्कूल है नहीं, जब वो बना देंगे तो मैं चला जाऊंगा। तो तब नैरेटर ने ही पूछ लिया उससे, if I start a school will you come, अगर मैं एक स्कूल स्टार्ट करती हूँ क्या तुम आओगे। सो हाफ जोकिंग, मतलब उसने नैरेटर ने तो मजाक मजाक में पूछा, yes he says smiling broadly, कहते हैं हाँ बिल्कुल मैं आऊँगा, और स्माइल करते हुए उसने रिप्लाई दिया। A few days later I see him running up to me, कुछ दिन के बाद वो मेरे पास आता है भागते हुए और क्या पूछता है, इज योर स्कूल रेडी, क्या आपका स्कूल तैयार है। तो नैरेटर का क्या रिप्लाई था, it takes longer to build a school, काफ़ी टाइम लगता है स्कूल बनने, बनाने में। I say embarrassed at having made a promise that was not meant, यानी इस बात के लिए मुझे एम्बेरसमेंट थी कि एक ऐसा प्रॉमिस मैंने किया जो मुझे लगता है कि शायद पॉसिबल ही नहीं था कर पाना पूरा। But promises like mine abound in every corner of this bleak world. अब ब्लीक वर्ल्ड यहाँ कौन सा है, डार्क वर्ल्ड है, जहाँ पर कोई होप नहीं है, कुछ नहीं है। वो कहती है कि मेरे जैसे ऐसे बड़े सारे प्रॉमिसेस हैं जो मुझे लगता है कि यहाँ पर हर कॉर्नर में कहीं ना कहीं मिल जाएंगे। उस बच्चे की जो डार्क वर्ल्ड है, उसकी जो दुनिया है जहाँ पर कोई होप नहीं है। मे बी और भी बहुत सारे लोग इनको प्रॉमिसेस करते होंगे लेकिन कोई पूरा तो नहीं कर पाता होगा। बट नैरेटर कहती है after months of knowing him, एक महीने भर में उसको जानने के बाद, I ask him his name, मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, तो उसने बोला साहिब आलम। अब यहाँ पर देखिए उसके नाम में एक क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड में कि what is the irony in Sahib's name. अब साहिब आलम का मतलब क्या होता है, lord of the universe, but actual में वो है क्या, रैग पिकर। तो यहाँ पर उसके नाम में ये आयरनी है। So he does not know what it means. If he knew its meaning, lord of the universe, he would have a hard time believing it. उसको शायद नैरेटर कहते बिलीव ही नहीं होता कि उसके नाम का मतलब ये है।
So unaware of what his name represents, he roams the streets with his friends. वो अपने नाम की मतलब जाने भी ना ही वो गलियों में घूमता रहता है अपने दोस्तों के साथ। An army of barefoot boys who appear like the morning birds, यानी एक ऐसे बच्चों की आर्मी, बेयरफुट बॉयज़ में तो नंगे पैर घूमने वालों बच्चों की आर्मी जो मॉर्निंग में आ, कैसे अपीयर करते हैं, लाइक मॉर्निंग बर्ड्स, यानी मॉर्निंग बर्ड की तरह वो आते हैं एंड डिसअपियर एट नून, और दोपहर के वक्त वो गायब हो जाते हैं। सो ओवर द मंथ्स, कुछ मंथ के बीच बीच में क्या हुआ, I have come to recognise each of them. कहती मुझे महीने में, कुछ ही महीने में हर किसी को मैंने पहचानना शुरू कर दिया। सो नरेटर ने एक क्वेश्चन पूछा उनसे, क्या क्वेश्चन था नेक्स्ट जो है, why aren't you wearing chappals, कि तुम लोग चप्पल क्यों नहीं पहन रहे हो। तो एक बच्चे का क्या रिप्लाई था, my mother did not bring them down from the shelf, मेरी मदर जो है शेल्फ से उन्हें नीचे ही नहीं उतारती है, और वो एकदम सिंपली से उसने रिप्लाई दिया। So even if she did he will throw them off, adds another, लेकिन दूसरे बच्चे ने तभी ऐड कर दिया जिसने कि शूज़ पहने हुए हैं जो यानी दैट डू नॉट मैच, और उस बच्चे ने इसी बात पे रिप्लाई किया कि उसकी मदर अगर वो चप्पल नीचे उतार भी देगी तो ये नहीं पहनेगा। So when I comment on it, जब नरेटर कहती मैंने कमेंट किया इस बात पे, तो he shuffles his feet and says nothing, और वो अपने फीट को शफल करता है। और शफल करना क्या होता है, कीप शिफ्टिंग, यानी इधर उधर जो है और कुछ भी नहीं बोलता वो। तो एक और बच्चा कहता है आई वांट शूज़, यानी ये बात एक और बच्चे ने बोली जो कि थर्ड बॉय है, who has never owned a pair of all his life, यानी किसी एक, एक ऐसे बच्चे की आप बात करके देखिए कि जिस बच्चे ने कभी अपनी पूरी लाइफ में एक पेयर ऑफ शूज़ ना लिया हो, वो कहता है कि मुझे शूज़ चाहिए। सो ट्रैवलिंग, अब नरेटर ये कहना चाहती है कि मैंने इस कंट्री में जहाँ पर भी ट्रैवल किया है, I have seen children walking barefoot, मैंने बच्चों को नंगे पैर ही देखा है। In cities, on village roads, शहरों में, गाँव की सड़कों पे। It is not lack of money but a tradition to stay barefoot. अब वो ये कहना चाहते हैं कि ये पैसे की वजह से ऐसा नहीं है, बट उनकी एक ट्रेडिशन है कि उनको नंगे पैर रहना है। So I wonder if this is only, और नरेटर को क्या लगता है कि क्या ये सिर्फ एक एक्सक्यूज है to explain away a perpetual state of poverty, सिर्फ आप जो है अपनी गरीबी वाली सिचुएशन से बचने का एक बहाना ढूंढते हैं या ये शो करना चाहते हैं कि नहीं नहीं ये तो ट्रेडिशन है हम लोगों के बीच में। लेकिन एक्चुअल सच्चाई क्या है कि वो लोग बहुत गरीब हैं, उनके पास जो है पैसे ही नहीं होते कि वो शूज़ ले सकें या चप्पल वगैरह ले सकें। फिर नरेटर को एक स्टोरी याद आती है, a story a man from Udupi. Udupi एक जगह है कर्नाटका में, तो वहाँ पर एक आदमी था जिसने एक स्टोरी बताई थी नरेटर को। As a young boy he would go to school, कि वो यंग बॉय था जब तो स्कूल जाया करता था और साथ में उसके क्या था, एक टेंपल था। Where his father was a priest, जहाँ पर उसके फादर जो हैं वो प्रीस्ट का काम करते थे।
So he would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. वो अक्सर टेंपल के आगे रुकता था और भगवान से प्रे करता था अ पेयर ऑफ शूज़ के लिए। Thirty years later I visited his town. Narrator कहती है मैं उस, उसके टाउन में दोबारा से गई एंड द टेंपल और उस मंदिर में भी गई which was now drowned in an air of desolation. यहाँ पर जो है एक वर्ड नरेटर ने यूज़ किया है डेसोलेशन, और डेसोलेशन का मतलब होता है कि जैसे बिल्कुल वेस्ट सा हो चुका हो, बिल्कुल ख़त्म हो चुका हो। लेकिन बैकयार्ड में क्या नज़र आता है? Where lived the new priest. मुझे नया प्रीस्ट वहाँ पर दिखा, पुजारी ने, जो प्रीस्ट होता है पुजारी जो होते हैं। And there were red and white plastic chairs, वहाँ पर रेड और वाइट कलर की प्लास्टिक चेयर्स पड़ी हुई हैं। A young boy dressed in a grey uniform, एक छोटा सा बच्चा, यंग सा बच्चा आता है जिसने ग्रे यूनिफॉर्म पहनी है, वियरिंग सॉक्स एंड शूज़, उसने सॉक्स भी पहनी है, शूज़ भी पहने हैं। Arrived panting and threw his school bag on a folding bed, और उसने अपना स्कूल बैग कहाँ पर फेंका? फोल्डिंग बेड के ऊपर। So looking at the boy, I remembered the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes. अब वो कहती है कि मुझे इस बच्चे को देख के उस दूसरे बच्चे की प्रेयर याद आ जाती है जिसने कभी गॉडेस के सामने, यानी जो गॉडेस होती है, देवी माता होती है जो, तो उनके सामने कभी प्रे किया था और फाइनली उसको पेयर ऑफ शूज़ मिल गए थे। So let me never lose them, और वो कहता है कि मैं इनको कभी लूज नहीं करूँगा। The goddess had granted his prayer, यानी गॉडेस ने उसकी प्रेयर को एक्सेप्ट किया। Young boys like the son of a priest now wore shoes. अब कहने की मतलब क्या है कि जो, अ, प्रीस्ट का बच्चा है उनके बच्चे जो है शूज़ पहन रहे हैं। But many others like the rag pickers in my neighbourhood they remain shoeless. लेकिन बहुत सारे ऐसे, अ, जो मेरी नेबरहुड में ही, मेरे आस पड़ोस में रैग पिकर्स हैं, यानी कूड़ा कचरा उठाने वाले बच्चे हैं, वो अभी भी हैं, क्या हैं, शूलेस हैं, उनके पास शूज़ नहीं हैं। तो my acquaintance with the barefoot rag pickers leads me to Seemapuri, a place on the periphery of Delhi. Periphery क्या होता है? On the boundary of Delhi. कहते हैं मेरी जैसी जैसी इनके साथ जान पहचान होती गई तो मैं इन बच्चों के ज़्यादा क्लोज भी हुई और इसीलिए मैं सीमापुरी चली जाती हूँ जो कि दिल्ली की बाउंड्री पे है, yet miles away from it metaphorically. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि ऐसा क्यों कहा गया कि दिल्ली की बाउंड्री पे है लेकिन माइल्स अवे फ्रॉम इट है मेटाफोरिकली। इसका रीज़न क्या है कि अगर दिल्ली के कंपैरेटिवली हम यहाँ देखें तो यहाँ इन लोगों के पास कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, तो इसलिए हम कहेंगे कि चाहे Seemapuri, uh, rubs its shoulder with Delhi, yet ये बहुत दूर है दिल्ली से मेटाफोरिकली अगर देखा जाए तो। Those who live here are squatters who came from Bangladesh, यानी बहुत लो लेवल के लोग हैं जो बांग्लादेश से आए हैं बैक इन 1971।
1971 वो टाइम पीरियड था जब बांग्लादेश की क्रिएशन हुई थी। ईस्ट पाकिस्तान था पहले ये, उसके बाद इसे यहाँ पर बांग्लादेश बना था। और साहिब की फैमिली जो है उनमें से एक है। Seemapuri was then a wilderness. Seemapuri तब क्या था, एक विल्डरनेस। विल्डरनेस क्या होती है, जैसे एक जंगल का एरिया होता है, बिल्कुल उजड़ा हुआ और वीरान सा एरिया था। सो इट स्टिल इज, आज की डेट में भी है, but it is no longer empty. लेकिन आज की डेट में यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते कि ये खाली है। इन स्ट्रक्चर्स ऑफ मड, यानी मिट्टी के जो घर बने हुए हैं, with roofs of tin and tarpaulin, और इन जो इन घरों की जो यानी मिट्टी के बने घरों की जो छतें हैं वो टिन की हैं या तारपुलिन की बनी हुई हैं। ये एक्चुअल में टेम्प्रेरी छतें होती हैं। सो डिवॉइड ऑफ सीवेज, यहाँ कोई सीवेज सिस्टम नहीं है, कोई नालियों की व्यवस्था नहीं है और ना ही कोई रनिंग वाटर का कोई सोर्स है यहाँ पर। तो यहाँ पर कितने रैग पिकर्स रहते हैं आप देखिए, ten thousand, ten thousand rag pickers रह रहे हैं। They have lived here for more than thirty years, उनको यहाँ रहते हुए मोर देन थर्टी ईयर्स हो गए हैं, बट विदाउट एन आइडेंटिटी, बिना किसी जान पहचान के, without permits but with ration cards, उनके पास रेशन कार्ड्स हैं, that get their names on voters list and enable them to buy grain, और उनके पास रेशन कार्ड्स हैं जिसकी वजह से उनका नाम वोटर लिस्ट में आ जाता है और उनको अनाज मिल जाता है। और यहाँ पर क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, food. Food is more important for survival, यानी जीने के लिए फूड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है देन एन आइडेंटिटी। आइडेंटिटी तो उनकी है ही नहीं। So if at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the fields that, यानी ये जो है बात की जा रही है कुछ ऐसी ग्रुप ऑफ वुमेन के द्वारा जो कि टैटर्ड साड़ीज पहने हुए हैं। टैटर्ड होती है फटी पुरानी साड़ियाँ, कि देखो अगर हम at the end of the day अगर हम अपने परिवार का अपना पेट जो है कम से कम खाली पेट ना सोएं, एक वक्त का खाना तो मिल जाए, तो हम यहीं पे रहना पसंद करेंगे as compare to in the fields जहाँ पर वो हमें कोई ग्रेन नहीं दे पाते थे क्योंकि वहाँ हर साल uh, तूफान आ जाते थे। तो ये किसने बोला है, ग्रुप ऑफ वुमेन ने, जो फटी पुरानी साड़ियाँ पहनी हुई थी। तो when I asked them why they left their beautiful land of green fields and rivers, तो वो कहते हैं कि मैंने पूछ लिया कि आपने अपना ये ब्यूटीफुल जो ग्रीन फील्ड्स हैं, रिवर्स हैं, क्यों छोड़ के आए हो। So whenever they find food, वो कहते हैं कि जहाँ पर वेयर एवर होता है, जहाँ पर भी उनको खाना मिलता है, so they pitch their tents that become transit homes, तो वो अपने टेंट वहाँ लगा लेते हैं जो उनके ट्रांजिट होम्स बन जाते हैं। ट्रांजिट होम्स क्या होते हैं? टेम्प्रेरी होम्स, यानी जहाँ पर आ, कुछ पल के लिए रहेंगे, उसके बाद इनको नहीं मालूम कहाँ चले जाएंगे। तो children grow up in them, बच्चे वहीं बड़े हो जाते हैं, बिकमिंग पार्टनर्स इन सर्वाइवल, और वो सर्वाइवल में पार्टनर बन जाते हैं। जैसे पेरेंट्स उनके सर्वाइव कर रहे थे वैसे वो भी सर्वाइव करेंगे।
And survival in Seemapuri means rag picking. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको ये भी आता है कि why, uh, is it said that survival in Seemapuri means rag picking, क्योंकि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, रैग पिकिंग के अलावा वो लोग कुछ कर नहीं सकते, इसलिए ऐसा कहा गया है। So through the years it has acquired the proportion of a fine art. अब वो कहते हैं कि यहाँ पर जैसे ना कई सालों से तो एक फाइन आर्ट का प्रोपोर्शन जैसे बन चुका होता है, तो उनके कहने का मतलब है कि जैसे, अ, उनके लिए ये एक कला बन चुकी है, रैग पिकिंग जो है वो एक सॉर्ट ऑफ, अ, आर्ट है जो हम लोग कर रहे हैं यहाँ पर। So through the years it has acquired the proportion of a fine art and garbage to them is gold. और उनके लिए वो गार्बेज क्या है, गोल्ड है, गोल्ड होता है सोना। So it is their daily bread, ये उनका डेली ब्रेड है, एक रूफ ओवर देयर हेड्स है, एक छत उनको देता है। And even if it is leaking, चाहे ये छ-, अ, जो छत है वो लीक भी कर रही है, but for a child it is even more, और बच्चे के लिए तो उससे भी ज़्यादा बहुत कुछ हो जाता है। So I sometimes find a rupee, even a ten rupee note. अब साहिब ये भी कहते हैं नरेटर को कि कई बार जो है मुझे कूड़े के ढेर पर जो है, अ, एक रुपी मिल जाता है, कई बार एक टेन रुपी नोट भी मिल जाता है। तो उसकी आईज जो है लाइटिंग अप, मतलब वो एकदम से, अ, ग्लिम करती हैं, शाइन करती हैं। And when you can find a silver coin in a heap of garbage, you don't stop scrounging, for there is a hope of finding more. तो अब ये बात सच ही है कि अगर आपको, अ, कोई सिल्वर कॉइन मिल गया अगर बाई चांस किसी भी कूड़े की ढेर पे, तो आप फिर सर्च करना, स्क्राउंज करना क्या होता है, सर्च करना क्यों छोड़ोगे आप। For there is a hope of finding more, तो आपको लगता है कि और भी आपको कुछ मिल जाएगा। It seems that for children, uh, ऐसा लगता है कि जो बच्चों के लिए गार्बेज क्या है उसका मीनिंग डिफरेंट है from what it means to their parents, जो उनके पेरेंट्स से अलग है। फॉर द चिल्ड्रन, बच्चों के लिए क्या है, it is wrapped in wonder, ये समथिंग ऐसा है जो हैरानी से भरा हुआ है। And for the elders it is a means of survival. तो बच्चों के लिए गार्बेज का मतलब क्या है, मीन्स ऑफ सर्वाइवल है, जीने का सहारा। लेकिन बच्चों के लिए क्या है वो, बच्चों के लिए है वो समथिंग रैप्ड इन वंडर, और बच्चों के पेरेंट्स के लिए है कुछ जीने का सहारा। तो ये दोनों डिफरेंस यहाँ पर शो होते हैं। फिर one winter morning I see Sahib standing by the fenced gate of the neighbourhood club. एक विंटर मॉर्निंग में नरेटर ने देखा साहिब को एक फेंस गेट पे, फेंस होता है जो वॉल होती है, बाउंड्री होती है, एक नेबरहुड क्लब के बाहर खड़ा हुआ है। Watching two young man dressed in white, जिन्होंने वाइट कलर की ड्रेस पहनी हुई है और टेनिस खेल रहे हैं। तो नरेटर कहता है, नरेटर कहती है जब मैं उससे पूछना चाहती हूँ तो उसने क्या बोला, I like the game, he hums content to watch it standing behind the fence. कहता है चलो ठीक है, चाहे मैं दूर से खड़ा खड़ा देख रहा हूँ लेकिन मुझे ये गेम अच्छी लगती है।
और वो ये भी कहता है I go inside when no one is around he admits. The gatekeeper lets me use the swing. Gatekeeper मुझे स्विंग्स यूज करने देता है। Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discoloured shirt and shorts. उसने जो डिसकलर्ड शर्ट पहनी है, शॉर्ट्स पहनी है और उसने जो टेनिस शूज़ पहने हुए हैं वो बिल्कुल अलग से लग रहे हैं, अजीब से लग रहे हैं उसके। और डिसकलर्ड क्या होता है, जैसे कोई ड्रेस होती है, कोई शर्ट होती है जिसका कलर फेड हो चुका है और उसने जो शॉर्ट्स पहनी है उसके साथ तो मैच भी नहीं हो रहे shoes. Someone gave them to me, he says in a manner of an explanation. और वो एक Explanation के तौर पे नैरेटर को बताता है किसी ने मुझे ये शूज़ दिए थे। The fact that they are discarded shoes of some rich boy, और सच्चाई क्या है कि वो एक ऐसे शूज़ है जो किसी अमीर बच्चे ने, अ, फेंक दिए होंगे, अ, who perhaps refuse to wear them because of a hole in one of them, क्योंकि उनमें से एक जूते में थोड़ा सा होल हो चुका था। So does not bother him, but Sahib को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Because for one who has walked barefoot, एक ऐसा बच्चा जो काफ़ी सालों तक नंगे पैर घूमा हो, even shoes with a hole is a dream come true, और उसके लिए तो ऐसा है कि जैसे एक सपना पूरा हो गया हो। So but the game he is watching so intently is out of his reach, लेकिन वो जो गेम खेल रहा है वो उसकी रीच से बहुत परे है। So this morning Sahib is on, uh, on his way to the milk booth, और नैरेटर कहती है मैं इसको देखती हूँ मिल्क बूथ की तरफ जा रहा है। So in his hand is a steel canister. Steel canister क्या होता है, जो छोटा सा, अ, एक चाय रखने वाला स्टील का बना हुआ होता है जिसमें छः या आठ कप होते हैं। तो I now work in a tea stall down the road. वो नैरेटर को ये कहना चाहता है कि मैं एक टी स्टॉल पे काम करता हूँ जो कि बिल्कुल नीचे वाली रोड में आप चले जाओ इस डायरेक्शन में, तो so pointing in the distance, दूर की डिस्टेंस पे पॉइंट आउट करके बता रहा है। और वो क्या बताता है, I am paid eight hundred rupees and all my meals. वो कहता है मुझे आठ सौ रुपये और साथ में सारे के सारे जो भोजन है पूरे दिन के वो मिलते हैं वहाँ पर, यानी ब्रेकफास्ट, लंच और dinner. So does he like the job, question यहाँ पर ये आता है। तो his face, कहती जब मैंने उससे पूछा कि क्या तुम्हें वो जॉब पसंद है, his face I see has lost the carefree look, लेकिन अब उसके फेस पे वो केयर फ्री लुक नहीं था, वो फ्री नहीं था एक्चुअल में। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. अब वो स्टील कैनिस्टर जो है उसको हैवी लग रहा है जो कि छोटे साइज में है as compare to the plastic bag जो वो अक्सर अपने, अ, बैक पे लेकर शोल्डर पे लेके घूमा करता था। इसका मतलब क्या है कि जो बैग है वो उसका अपना था, but canister belongs to the man who owns the tea shop and Sahib is no longer his own master. अब इसका मतलब क्या है कि साहिब अब अपना मालिक नहीं था, उसको अपने मालिक यानी जो जिसके टी, टी शॉप पे वो काम कर रहा है, टी स्टॉल पे काम कर रहा है, उसकी बात माननी पड़ती है। तो ये साहिब की स्टोरी थी। अब सेकंड स्टोरी हमारी स्टार्ट होती है, वो है I want to drive a car.
तो ये किसने बोला? मुकेश ने। Mukesh insist on being his own master. Mukesh कहता है कि वो अपना मास्टर खुद बनेगा। I will be a motor mechanic, he announces, मैं एक मोटर मैकेनिक बन जाऊंगा। तो नरेटर ने उससे पूछ लिया। अब ये सेकंड स्टोरी स्टार्ट हो गई है। नरेटर ने क्या पूछा? Do you know anything about cars? तो वो, वो कहते हैं कि I will learn to drive a car, मैं सीख जाऊंगा कि कैसे कार ड्राइव करते हैं। He answers looking straight into my eyes. His dreams looms like a mirage amidst the dust of streets that fill his town Firozabad, जो कि फेमस किसके लिए है? बैंगल्स के लिए। अब कहती है जब उसने मुझे ये बोला ना कि मैं सीखूंगा कार जो है चलाना, तो मुझे लगा कि उसका जो सपना है उस, वो मुझे एक इल्यूजन की तरह लगता है। इल्यूजन क्या होता है? भ्रम की तरह, कि I don't know whether he would be able to achieve this और नॉट, क्योंकि वो जिस टाउन में रहता है जहाँ पर मिट्टी से भरी हुई गलियाँ हैं और उसके टाउन जो बेसिकली फेमस है किस चीज़ के लिए, बैंगल्स के लिए, वहाँ पर एक बच्चा एक डिफरेंट प्रोफेशन चूज़ करने की बात कैसे कर सकता है? बिकॉज वहाँ आपको हर घर में क्या मिलेगा? एवरी अदर फैमिली, पहली बात तो हर परिवार देखें अगर फिरोजाबाद के अंदर, is engaged in making bangles, वो सब के सब बैंगल्स बनाने में एंगेज्ड हैं, व्यस्त हैं। And it is the centre of India's glass blowing industry where families have spent, जिन्होंने ये एक ऐसी ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री है, ग्लास ब्लोइंग मतलब बैंगल्स बनाने वाली एक ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर जो परिवारों ने अपनी जनरेशन्स, जनरेशन्स का मतलब क्या है कि आ, उनकी जो दादा परदादा जो हैं पहले यही काम करते रहे हैं, और किसके अराउंड? अराउंड फर्नेसिस। फर्नेसिस क्या होती हैं? भट्टियाँ जो होती हैं। वेल्डिंग ग्लास, और वो वेल्ड करते रहे ग्लास को, making bangles for all the women in the land it seems. और ऐसा लगता है कि सब विमेन के लिए वो चूड़ियाँ बनाते रहे हैं जो कि यहाँ आसपास के हैं, but not only the same area, पूरे इंडिया में ही सप्लाई होती होंगी। तो सो मुकेश की फैमिली उनमें से एक है। None of them know that it is illegal for children like him to work in the glass furnaces with high temperatures. और किसी को इस बात का एहसास नहीं है कि ये इलीगल होता है कि अगर आप एक बच्चे हैं और आप इतने हाई टेम्परेचर में काम कर रहे हैं उन भट्टियों के आसपास। सो इन डिंजी सेल्स, डिंजी क्या होते हैं? डार्क सेल्स, जहाँ पर हवा नहीं है, ना ही कोई लाइट है, और लॉ अगर इन्फोर्स किया जाए could get him and all those twenty thousand children out of the hot furnaces where they slog their daylight hours. अब आप खुद सोच के देखिए, अगर कानून को एग्जैक्ट वे से लगाया जाए तो कम से कम बीस हज़ार बच्चे आपको ऐसे मिलेंगे जो ऐसी गरम-गरम भट्टियों के आसपास काम करते रहते हैं और वो दिन का पूरा का पूरा वक्त अपना वहीं पे बिता देते हैं। And often losing the brightness of their eyes, और अक्सर अपनी जो ब्राइटनेस आंखों की खो देते हैं। मुकेश की आंखें भी जो है beams as he volunteers to take me home, वो मुझे घर ले जाना चाहता है। Which he proudly says is being rebuilt, वो प्राउडली कहता है कि इसको दोबारा से बनाया गया, रिबिल्ट किया गया है।
So we we walk down the stinking lanes narrator कहती है कि जहाँ जिन गलियों में से हम निकले वहाँ तो फाउल स्मेल वाली गलियाँ थी, बहुत गंदी स्मेल आ रही थी और वो ना, जो कहते हैं नालियाँ भरी पड़ी थी कचरे के साथ। ये इसके बाद कुछ ऐसे घरों के आगे से निकले जो हॉवल्स विद क्रम्बलिंग वॉल्स, जो बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं जैसे हॉवल्स होते हैं, शेड वाले हाउसेज होते हैं और क्रम्बलिंग वॉल्स हैं, कभी भी गिर जाएँगी ऐसी वॉल्स थी। एंड वॉबली डोर्स, और वॉबली डोर्स क्या होते हैं, जो टेम्प्रेरी अटैच किए हुए दरवाजे होते हैं। नो विंडोज, कोई खिड़कियाँ नहीं है। Crowded with families of humans and animals coexisting in a primeval state. अब ऐसी स्टेट में रहते हैं जैसे बहुत पुरानी टाइम पीरियड होगा जब एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स एक ही छत के नीचे रह रहे हैं, टेम्प्रेरी जो बनी हुई छत की, घास फूस की बनी हुई छत जो है, और वो भी पुराने तरीके से बहुत। So he stops at the door of one such house, एक घर के आगे मुकेश रुकता है। Bangs a wobbly iron door, iron मतलब लोहे का बना हुआ दरवाजा, उसको जोर से वो पैर मारता है with his foot and pushes it open, और एकदम से खुल जाता है। We enter a half built shack, अब हम एक हाफ बिल्ट शैक की तरफ जाते हैं और वो क्या होती है, आधी बनी हुई हट जो है। In one part of it thatched with dead grass, वहाँ पर आपको क्या चीज़ मिलेगी, जो सूखी हुई घास की बनी हुई कवरिंग है। इज़ ए फायरवुड स्टोव, वहाँ पर uh, जो टेम्परेरी सी छत है उसके नीचे फायरवुड स्टोव रखा हुआ है, जहाँ पर ए सिट्स ए लार्ज वेसल, एक बड़ा सा बर्तन रखा हुआ है ऑफ सिजलिंग स्पिनेज लीव्स का। और ये कौन सब्जियाँ बना रहा है, ये, ये जो स्पिनीज होती है पालक के पत्तों की जो है ना। So on the ground in a large aluminium, वहाँ पर एक और प्लेटर्स पड़ा हुआ है, बर्तन पड़ा हुआ है, वहाँ पर कुछ और कटी हुई सब्जियाँ पड़ी हैं। चॉप्ड वेजिटेबल्स क्या होती हैं, कटी हुई सब्जियाँ। ए फ्रायल, फ्रायल क्या होता है, एक weak young woman is cooking the evening meal, शाम का भोजन बना रही है for the whole family. So चाहे उसकी आँखें जो हैं वो स्मोक से भरी हुई हैं, but even then she smiles and she is the wife of Mukesh elder brother, Mukesh के बड़े भाई की पत्नी है। Not much older in years, उसकी एज ज़्यादा नहीं लगती। She has begun to command respect as बहू, अब उसको घर में बहू का दर्जा दिया जाता है। The daughter in law of the house already in charge of three men, और वो तीन मैन जो है उनकी केयर करती है घर में, एक तो उसके पति, एक मुकेश और एक उनका जो फादर हैं। So when the older man enters, जब भी बड़े आदमी घर में एंटर करते हैं, कोई भी आता है, यानी फादर ही लगा लीजिए, एंटर करते हैं, तो she gently withdraws behind the broken wall, वो अपने आप को एक ब्रोकन वॉल के पीछे चली जाती है और फिर क्या करती है, brings her veil closer to her face, और अपना फेस जो है वो ढक लेती है किसके साथ, घूंघट के साथ।
सो एज कस्टम डिमांड्स, जैसे वहाँ पर कस्टम्स हैं, daughter in law must veil their faces before the male elders, कि डॉटर इन लॉ को अपनी जो ससुर हैं उनके सामने या जो बड़े मेल मेंबर होते हैं उनके सामने अपना फेस ऐसे ढकना होता है अपनी वो चुन्नी के साथ, कपड़े के साथ। So in this case the elder is an impoverished bangle maker. अब देखिए यहाँ पर चाहे वो गरीब आदमी है कोई बात नहीं, लेकिन जो ट्रेडिशन है वो तो फॉलो करनी है। And despite long years of hard labour, first as a tailor, पहले उन्होंने देखो यानी मुकेश के फादर ने एक टेलर के तौर पे काम किया, देन ए बैंगल मेकर के तौर के काम किया। And he has failed to renovate a house, वो घर को रेनोवेट भी नहीं कर पाए हैं ढंग से, और अपने बच्चों को स्कूल तो भेजना बड़ी दूर की बात है। All he manage to do is, वो एक ही बात अगर कुछ कर पाए हैं तो वो है तो बच्चों को सिखाया उन्होंने क्या, what he knows the art of making bangles, यानी सिर्फ चूड़ियाँ बनाने की कला। It is his karma, his destiny, says Mukesh grandmother. Mukesh की ग्रैंड मदर बोलती हैं कि ये तो उसके कर्म है, उसकी डेस्टिनी, उसका भाग्य है। Who has watched her own husband, अब वो कहती है कि देखो मैंने भी अपने हस्बैंड को देखा है ब्लाइंड होते हुए, with the dust from polishing the glass of bangles, जो डस्ट जो हमारी बेंगल बनाते वक्त उठती थी उससे ना आइज पे बहुत इफेक्ट पड़ता है। So can a God given lineage ever be broken? क्या हम जो ये बना हुआ एक लिनिएज यानी जो ट्रेंड चलती आ रही है कि बेंगल मेकर का बेटा बेंगल मेकर ही बनेगा, क्या इसको तोड़ा जा सकता है क्या? She implies born in the caste of bangle makers, क्योंकि हम लोग तो शायद कास्ट ऐसी कास्ट में पैदा हुए हैं जो बेंगल मेकर्स की कास्ट है। And they have seen nothing but bangles in the house, in the yard, in every other house, every other yard, every street in Firozabad. हर जगह क्या नजर आया उनको? स्पाइरल्स ऑफ बेंगल, यानी बेंगल के चूड़ियों के ढेर उनको नजर आए हैं और कुछ भी नहीं। अब आप देखिए किस किस कलर की बेंगल्स मिलेंगी आपको। सनी गोल्ड, पैडी ग्रीन, यानी जो ग्रीन क्रॉप का जो कलर होता है, फसलों का कलर होता है, सनी गोल्ड का कलर मैच किया गया सन के कलर के साथ, royal blue, pink, purple, every colour born out of the seven colours of the rainbow. Her colour की बेंगल आपको मिलेगी वहाँ पे। Lie in mounds in unkempt yard, यानी आपको वहाँ पे उनके ढेर के ढेर मिलेंगे। अनकेम्प्ट यार्ड का मतलब क्या हुआ? जहाँ पर साफ सफाई तो बहुत कम ही है, एंड वहाँ पर आपको मिलेंगे piled on four wheeled hand carts. Hand carts होती है जो आप फोर व्हील की तो होती है लेकिन उसको आप हाथ से चलाते हैं, जैसे आपने देखा होगा यहाँ गलियों में रेडी वगैरह लेके आते हैं, चार पहियों वाली होती है और उसको हाथों से पुश किया जाता है। And pushed by young man along the narrow lanes of the shanty town. Shanty town क्या होता है? छोटा सा टाउन जो है फिरोजाबाद, वहाँ गलियों में लेके वो चूड़ियाँ निकलते रहते हैं इधर उधर। एंड इन डार्क हटमेंट्स, और अगर अंधेरे वाली हटमेंट्स की बात करें, next to the lines of flames of flickering oil lamps sit boys and girls with their fathers and mothers welding pieces of coloured glass into circles of bangles. और वो सर्कल्स ऑफ बेंगल्स यानी uh, और कुछ भी नहीं, डार्क हटमेंट में जहाँ पर चूड़ियों को सोल्डर करने की प्रोसेस होती है, उनको जॉइंट करने की प्रोसेस वगैरह होती है, वहाँ बड़े सारे बच्चे जो फ्लिकरिंग ऑयल लैंप की लाइट में या एक बहुत कम लाइट में हम कह सकते हैं बैठे हुए हैं और अपने पेरेंट्स के साथ काम करवा रहे हैं और their eyes are more adjusted to the dark than to the light outside. उनकी आँखें जो है वो डार्क को ज़्यादा एडजस्ट कर रही हैं as compare to the light outside, and that is why they often end up losing their eyesight before they become adults. और इसलिए ऐसा होता है कि वो इससे पहले कि एडल्ट्स यानी बड़े हों, वो अपनी आईसाइट पहले ही खो देते हैं। Savita, a young girl in the drab pink dress, जिसने लाइट पिंक कलर की ड्रेस पहनी हुई है, sits alongside an elderly woman. वो एक एल्डरली वुमेन के साथ बैठी है, सोल्डरिंग पीसेस ऑफ ग्लास, और वो जॉइंट कर रही है कुछ ग्लास के पीसेस को यानी बैंगल के टुकड़ों को। As her hands move mechanically like the tongs of a machine, और उसके हाथ इतने एक्सपर्ट हो चुके हैं ना, उसके हाथ एक मशीन की तरह मूव करते हैं। And I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps make. अब वो कहती है नरेटर की मुझे हैरानी होती क्या उसको इन बेंगल्स की प्योरिटी के बारे में कुछ पता है। It symbolises an Indian woman suhaag, ये इंडियन वुमेन के सुहाग को सिंबलाइज करती हैं। ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज। अब आपने देखा होगा जब शादी होती है लड़कियों की तो वो चूड़ियाँ पहनती है। नरेटर को सिर्फ इसी बात का एक होता था कि उसको पता नहीं है। So it will dawn on her suddenly, ये उसको तब एहसास होगा one day when her head is draped with a red veil, जब उसने रेड कलर का घूंघट पहनेगी, इसका मतलब है रेड कलर की जो है दुपट्टा ले रखा होगा उसने। And her hands dyed red, और उसके हाथों में जो मेहंदी लगी होगी, एंड रेड बैंगल्स और रेड कलर की चूड़ियाँ पहनी होंगी, rolled on to her wrist, अपनी कलाई में। So she will then become a bride, वो दुल्हन बन जाएगी एक दिन। So like the old woman beside her who become one many years ago, और उसी वुमेन की तरह जो उसके साथ बैठी हुई है, जो कि बहुत साल पहले बनी होगी दुल्हन कभी। She still has bangles on her wrist, उसने आज भी अपनी कलाई में बैंगल पहनी हुई है, but no light in her eyes, लेकिन उसकी आँखों में चमक नहीं है। क्या कहना चाहती है वो? एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। She says in a voice drained of joy. वो कहती है कई बार ना हम एक वक्त का खाना भी नहीं भरपेट खा पाते हैं, और उसकी आवाज़ में कोई खुशी नहीं है। She has not enjoyed even one full meal in her entire life time. अपनी पूरी लाइफ टाइम में भी ऐसा होता है कि फुल मील उसने नहीं खाया। तो that is what she has reaped. अब देखो उसने इस बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में काम करके क्या पाया, क्या कमाया है। हर हस्बैंड एन ओल्ड मैन, जो उसके पति या बूढ़े आदमी हैं, विद ए फ्लोइंग बियर्ड, उनकी बड़ी बड़ी बियर्ड है, दाढ़ी है उनकी, says I know nothing except bangles. कहते मैं तो बैंगल के अलावा कुछ जानता ही नहीं हूँ। All I have done is make a house for the family to live in. सिर्फ घर वालों के लिए एक घर ही, परिवार के लिए घर ही बना पाया हूँ, उसके अलावा मैं कुछ नहीं कर पाया हूँ।
So hearing him one wonders if he has achieved what many have failed in their life time. He has a roof over his head. तो एक बात ये भी सुन के हैरानी होती है कि क्या पता उसने वो चीज़ अचीव कर ली हो जो बहुत सारे परिवार ऐसे हैं जिन्होंने कभी अपनी लाइफ में वो चीज़ अचीव ही ना की हो। कम से कम उनके सर पे छत तो है। आपको हर घर में क्या चीज़ सुनाई देगी? The cry of not having money to do anything, कि देखिए पैसा नहीं है कि हम कुछ कर नहीं सकते except carry on the business of making bangles. इसलिए हम क्या करते हैं, बैंगल मेकिंग वाले काम में ही लगे रहते हैं क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है कि हम कुछ और कर पाएँ। Not even enough to eat, हमारे पास इतना पैसा भी नहीं है कि हम भरपेट खाना खा पाएँ। रिंग्स इन एवरी होम, ये आपको बातें हर घर में मिलेंगी जो कि बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में लोग इन्वॉल्व हैं। The young man echo the lament of their elders, और जो यंग मैन है उनको इस बात का दुख रहता है कि उन्होंने अपने एल्डर्स को खो दिया है। And little has moved with time, वो कुछ ही जो कह सकते हैं चेंज आया टाइम के साथ। It seems in Firozabad. So years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability to dream. ऐसा लगता है कि शायद जो टाइम के साथ साथ जो है ना इतना हार्डवर्क उन लोगों ने कर लिया है, जो माइंड नंबिंग टॉयल है, माइंड नंबिंग क्या होता है, जहाँ वो लोग सुबह से लेकर शाम तक अपना दिमाग पूरा लगा देते हैं, तो उनके पास कोई इनिशिएटिव लेने की अब शक्ति ही नहीं रही है, कोई सपने लेने की शक्ति नहीं रही है। So why not organise yourselves into a cooperative. Narrator ने उनको सजेस्ट किया जो यंग मैन थे वहाँ पर कि तुम लोग अपने आप को कोऑपरेटिव में डेवलप क्यों नहीं करते। Who have fallen into the vicious circle of middleman who trap their fathers and forefathers. वो कहती है कि देखो जो तुम्हारे को लगता है कि जो uh, ये मिडल मैन हैं जिन्होंने तुम्हारे फादर्स को फोर फादर्स को ऐसे ही ऐसे काम में इन्वॉल्व करके रखा, तो तुम अपने आप को कोऑपरेटिव में डेवलप करो, कुछ और करने की सोचो। तो यहाँ पर उन पेरेंट्स का क्या रिप्लाई है, उन मैन का क्या रिप्लाई है। So even if we get organised we are the ones, अगर हम ऑर्गेनाइज अपने आप को कर भी लेते हैं तो होगा क्या, who will be hold up, we are the one who will be hold up. Hold up क्या होता है, dragged up by the police, police हमें घसीट के लिए आएगी, बीटन पीटा जाएगा हमें, and drag to the jail for doing something illegal, और हमें ये कहा जाएगा कि हमने कुछ इलीगल किया, हमें जेल में डाल दिया जाएगा। This say so there is no leader among them, उनके बीच में कोई लीडर नहीं है। No one who could help them see things, कोई उनको ये दिखा सके कि चीज़ों को आप डिफरेंट वे से देखिए। Their fathers are as tired as they are, वो उतने ही थक चुके हैं जितने उनके पेरेंट्स यानी उनके फादर भी थके हुए हैं, यानी उनके फादर इतने थक चुके हैं जितने कि वो थके हुए हैं। So they talk endlessly in a spiral, वो सिर्फ किस चीज़ में बात करते हैं ये बैंगल के बारे में, that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. यानी एक ही बात, एक सर्कल में जैसे एक बात घूमती है ना, यानी वो सिर्फ यही बातें करते हैं कि पॉवर्टी टू अपाथी, कि गरीबी है, ये सिचुएशन ऐसी है, ये लालच वाली हालत है, इनजस्टिस है, ये तीन चार चीज़ें हैं, तीन चार टॉपिक है जिनके बारे में वो बातें करते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं करते।
एंड लिसनिंग टू देम, और नरेटर कहती है जब मैं उनको सुनती हूँ ये सब बातें करते हुए, I see two distinct world, मुझे तो दो डिफरेंट वर्ल्ड नजर आते हैं। One of the family caught in a web of poverty, एक तो वो है जो गरीबी के उसमें जाल में फंसे हुए हैं, burdened by the stigma of caste, क्योंकि वो एक ऐसी कास्ट में पैदा हुए हैं जहाँ पर उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं रहता इनिशिएटिव लेने का। और दूसरा कौन सा है, the vicious circle of the sahukars, the middleman, the policeman, या दूसरा वो एक बहुत गंदा जो सर्कल है, विशियस धोखेबाजी वाला सर्कल है, जिसमें साहूकार्स, मिडलमैन, पुलिसमैन है, कीपर्स ऑफ द लॉ हैं, द ब्यूरोक्रेट्स हैं और पॉलिटिशियंस हैं। Together they have impose the baggage, उन दोनों ने मिलकर एक बड़ा सा बैगेज उस बच्चे के कंधे पे रखा है, दैट कैन नॉट पुट डाउन, जो कि वो हटा ही नहीं सकता। So before he is aware, इससे पहले कि वो अवेयर हो, ही accept it as a, as, as a naturally as his father, यानी वो इससे पहले उसको समझ आए, वो उसी चीज़ को अपने, अ, जो लाइफ का एक पार्ट बना लेता है, जैसे कि उसके फादर ने इस चीज़ को बनाया था। So to do anything else would mean to dare, अगर वो इसके अलावा कुछ और करने की सोचते हैं तो उसके लिए आपको डेयर यानी साहस चाहिए। And daring is not part of his growing up, और डेयरिंग उसके ग्रोइंग अप का एक पार्ट हो ही नहीं सकता है वो, यानी वो ऐसा कुछ कर ही नहीं सकता जिसमें वो हिम्मत दिखा सके, क्योंकि उसको इतना डरपोक बना दिया जाता है। So when I sense a flash of it in Mukesh, narrator कहती है जब मुकेश में मैंने ये सब कुछ देखा कि वो कुछ अलग करने की जिद रखता है, हिम्मत रखता है, तो आई एम चीयर्ड, मैं खुश होती हूँ। वो क्या कहता है, I want to be a motor mechanic, he repeats. So he will go to a garage and learn, but the garage is long way from his home. Narrator ने पूछा कि तुम गैराज में जाओगे, सीखोगे, लेकिन कैसे जाओगे, वो तो बहुत दूर है। तो क्या कहते हैं, I will walk. So do you also dream of flying a plane, क्या तुम प्लेन भी उड़ाना चाहते हो? तो यहाँ पर वो कहता है नहीं। ही सेज, कुछ भी नहीं कहता। So staring at the ground, uh, in his small murmur, so there is an embarrassment, तो ऐसा लगता है कि उसमें थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट है, बट ये जो है वो थोड़ी डिफरेंट है, हटके है। That has not yet turn into regret, लेकिन उस, इस चीज़ का दुख नहीं है कि चलो ठीक है मैं गरीब हूँ कोई बात नहीं, लेकिन जो मैं कर सकता हूँ वो तो करूँगा। प्लेन नहीं उड़ा सकता तो वो मैं सोचता भी नहीं हूँ, लेकिन कार तो मैं कर ही सकता हूँ ना, ड्राइव करना या उसको सीखना। So he is content to dream of cars that he sees hurtling down the streets of his town, जो उसकी टाउन में कहीं ना कहीं घूमती उसको नजर आती हैं। Few airplanes fly over Firozabad, और कुछ जहाज भी उड़ते हुए नजर आते हैं फिरोजाबाद में। तो ये इस चैप्टर की Explanation थी जो मैंने आपको दी है। So I hope so this explanation will definitely help you lot. So video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा। किसी भी तरह का कोई और ओपिनियन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So thank you very much and have very nice day.